हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Quicker Study में। मैं कुमार बेस्ट। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपको यहाँ पर Indian Army के महत्वपूर्ण क्वेश्चन को कराऊंगा। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे सामान्य विज्ञान के दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चन GS के, तो ये आपके सभी एग्जाम के लिए, सभी ट्रेड के लिए महत्वपूर्ण होंगे दोस्तों। आप यहाँ पर इतना से इनको क्वेश्चन को देखेंगे। और यहाँ पर देखिए, प्रारंभ करने से पहले छोटी सी एक दरख्वास्त करना चाहेंगे दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों हमारी वीडियो को प्रथम पाने के लिए, क्योंकि आपको रोज़ ही मिलती है नई नई वीडियो एग्जाम के आधार पर और नए नए टॉपिक दोस्तों Indian Army के आधार पर। तो आइए शुरू करते हैं, इतना से आप देखिएगा और इन क्वेश्चन को दोस्तों नोट करेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन आपके यहाँ पर क्या है, आपको बताना दोस्तों किस प्रक्रिया के द्वारा खाने का तेल वनस्पतिक घी में बदलता है। आपको बताना है in which process cooking oil convert into vegetable ghee. ये आपका दोस्तों कौन सी वाली प्रोसेस होगी, अपचयन होगी या उपचयन या ऑक्सीकरण या फिर आ, आसवन। ये आपकी हो जाएगी दोस्तों ऑक्सीकरण, ऑक्सीडेशन। ऑप्शन नंबर आपका सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, सिनकोना पादप के किस हिस्से से कुनैन प्राप्त होता है। अर्थात आपको बताना है in which part of cinchona plant getting quinine दोस्तों, या फिर आप कह सकते हैं cinchona's quinine get in which part of their plant. ये आपका दोस्तों पत्ती से या फूल से या जड़ से या छाल से ये प्राप्त होता है दोस्तों, छाल से। तो ऑप्शन नंबर आपका डी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक क्या है। अर्थात आपको बताना है दोस्तों पोटेंशियल एनर्जी फॉर्मूला। ये आपका क्या हो जाएगा, one upon two M V square होगा या one upon two M G H होगा या एम जी स्क्वायर होगा या फिर एम जी एच होगा। ये आपका हो जाएगा दोस्तों M G H. Option number आपका डी वाला सही हो जाएगा। जहां पर एम क्या है दोस्तों, मास है और जी आपका गुरुत्वीय त्वरण है दोस्तों, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन हो जाएगा, और एच आपका हाइट है जहां पर ऑब्जेक्ट को रखा गया होता है। तो ये आपका यहाँ पर दोस्तों फॉर्मूला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, जड़त्व का मात्रक क्या है। यूनिट ऑफ इनर्शिया आपको बताना है दोस्तों। ये पास्कल होगा, न्यूटन पर मीटर होगा या वेबर होगा या कोई मात्रक नहीं। दोस्तों यहाँ पर देखिए, जड़त्व का कोई भी मात्रक नहीं होता है। ऑप्शन नंबर आपका डी वाला सही हो जाएगा। इनर्शिया का दोस्तों कोई भी मात्रक नहीं होता और ना ही कोई विमा होगी। आप याद रखेंगे दोनों ही विमीहीन और मात्रकहीन यहाँ पर आपका होता है। और यह दोस्तों एक गुण होता है जो परिवर्तन का विरोध करता है वस्तुओं में। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, वेग परिवर्तन की दर को डैश कहते हैं। अर्थात आपको बताना है rate of changing in velocity. ये आपका त्वरण कहलाएगा, आवेग कहलाएगा, आघूर्ण कहलाएगा या फिर कार्य। ये दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए त्वरण कहलाता है। ऑप्शन नंबर आपका ए वाला सही हो जाएगा, एक्सेलरेशन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, और ए इक्वल टू आपका होता है दोस्तों we upon T.
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, परमाणु त्रिज्या मापने की इकाई को क्या कहते हैं? आपको बताना दोस्तों unit measurement radii of atom. ये आपका होगा दोस्तों नैनोमीटर या मिलीमीटर या ए यू एम या फिर सेंटीमीटर। ये आपका होगा दोस्तों नैनोमीटर। ऑप्शन नंबर आपका ए वाला सही हो जाएगा, नैनोमीटर आपका सही हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक नैनोमीटर कितने मीटर के बराबर होता है? One nanometre is equal to how many metre. दोस्तों यहाँ पर देखिए, इसको निकालने का तरीका आपको मालूम होना चाहिए। एक मीटर में दोस्तों आपके सौ सेंटीमीटर होते हैं, एक सेंटीमीटर में आपके दस मिलीमीटर होते हैं और एक मिलीमीटर में दोस्तों आपके दस की घात छः नैनोमीटर होते हैं। तो यहाँ से आप इजीली निकाल लेंगे। ये आपका देखिए यहाँ पर छः ये हो गए और एक ये और दो ये, तो कुल मिला के दोस्तों आपके दस की घात माइनस नौ मीटर आपके हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अमोनिया में हाइड्रोजन कितने हाइड्रोजन के परमाणु कितने होते हैं? अमोनिया का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए दोस्तों, एन एच फोर होता है। तो यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे? चार। तो ऑप्शन नंबर आपका सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, ए एम यू का पूरा नाम क्या है? Full form of A M U आपको बताना है। एटॉमिक मास यूनिट या एटॉमिक मेजरमेंट यूनिट या एटॉमिक मेजर यूनिट या फिर नन ऑफ these. ये आपका हो जाएगा दोस्तों atomic mass unit. Option number आपका ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिन्होंने परमाणु का सिद्धांत दिया, अर्थात हुज गिवन एटॉमिक प्रिंसिपल दोस्तों। ये डाल्टन या रदरफोर्ड या पाउली या बोहर। ये दोस्तों हो जाएंगे डाल्टन। ऑप्शन नंबर आपका ए वाला सही हो जाएगा। एक दोस्तों एक आपका आता है कभी कभी नाभिक का मॉडल, तो ये दोस्तों रदरफोर्ड ने दिया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, एक अधातु जिसका परमाणु क्रमांक सात है क्या होगी? अर्थात आपको बताना है दोस्तों non metal whose atomic number is seven. ये आपका दोस्तों नाइट्रोजन होगा, बेरियम होगा, बोरॉन होगा या कोई नहीं। ये आपका हो जाएगा दोस्तों नाइट्रोजन। नाइट्रोजन का यहाँ पर देखिए आपका सात एटॉमिक नंबर होता है और चौदह दोस्तों क्या होता है, मास होता है, द्रव्यमान होता है। अगला यहाँ पर देखिए, भारी जल का आणविक द्रव्यमान होगा। Molecular mass of heavy water आपको बताना है दोस्तों। आपको पता होना चाहिए दोस्तों भारी जल का फॉर्मूला आपका डी टू ओ होता है और डी क्या है, हाइड्रोजन का समस्थानिक है दोस्तों ड्यूटेरियम। तो इसका यहाँ पर देखिए दो आपका होता है, तो दो गुणा दो आप कर देंगे प्लस ऑक्सीजन का आपको पता होगा सोलह होता है दोस्तों, मॉलिक्यूलर मास सिक्सटीन होता है, तो इनको आप ऐड करेंगे तो आपका ट्वेंटी मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर आपका सी वाला सही हो जाएगा। कभी आपका दोस्तों नॉर्मल वाटर का आता है एच टू ओ का, तो वो दोस्तों आपका अट्ठारह हो जाएगा, तो तभी आपका दोस्तों इसे भारी जल कहा जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, ऊतक जो हमारे शरीर में गति के लिए उत्तरदायी होते हैं, tissue who is responsible for motion in our body.
ये आपका दोस्तों स्क्लेरेन्काइमा या पेशी ऊतक या तंत्रिका ऊतक या फ्लोएम। ये दोस्तों हो जाएगा पेशी ऊतक दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा। स्क्लेरेन्काइमा दोस्तों नारियल के रेशों में पाया जाने वाला ऊतक है और तंत्रिका ऊतक आपको पता होगा जो हमारे दिमाग में दोस्तों यहाँ पर संचार का कार्य करता है, और फ्लोएम आपका है जो आपका पौधों में पादप ऊतक है दोस्तों एक। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, गुरुत्वाकर्षण बल का परिणामी सूत्र होता है। Resultant formula of gravitational force आपको बताना है। F equal to G M one M two upon R होगा, F equal to G M one M two upon R square होगा, या G M one R upon M two होगा, या फिर कोई नहीं। ये दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए होता है F equal to G M one M two upon R square. और यहाँ पर देखिए कहाँ से निकलता है दोस्तों, ये मान लीजिए कोई दो पिंड आपके हैं जिनका एम वन एम टू द्रव्यमान है, बीच की दूरी आर है दोस्तों, तो इनके लिए फॉर्मूला आपका आता है इनके बीच में लगने वाला जो बल आपका होता है इन दोनों के द्रव्यमान के गुणनफल तथा इनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है दोस्तों। और जी यहाँ पर क्या है आपका एक नियतांक है, कांस्टेंट है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, इन्फ्लुएंजा रोग किससे होता है दोस्तों? इन्फ्लुएंजा डिजीज ड्यू टू, ये आपका जीवाणु से, विषाणु से या कवक से या शैवाल से। ये दोस्तों होती है विषाणु से दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा, एक वायरस के कारण दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्न में से ध्वनि किसका रूप है? Sound is a form of, दोस्तों यहाँ पर देखिए साउंड किसका फॉर्म होता है, किसका रूप होता है? ऊष्मा का, गति का, ऊर्जा का या फिर रेडियो का। ये दोस्तों एनर्जी का फॉर्म होता है, ऊर्जा का फॉर्म होता है, रूप होता है। अगला यहाँ पर देखिए दोस्तों, स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए अवरोध को ध्वनि स्रोत से कितनी दूरी पर होना चाहिए? बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। प्रतिध्वनि दोस्तों जो बैक आपकी आती है साउंड, यहाँ पर देखिए आपको बताना है how many distance between source and barrier for clear echo sound listening. ये दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका सत्रह पॉइंट दो मीटर होगा या पंद्रह मीटर होगा या अठारह मीटर होगा या बीस मीटर होगा। ये आपका होना चाहिए दोस्तों सत्रह पॉइंट दो मीटर। ऑप्शन नंबर आपका ए वाला सही हो जाएगा। तो इतना आपका प्रतिध्वनि सुनने के लिए बैरियर को होना चाहिए। यहाँ से आपका ध्वनि है दोस्तों, तो यहाँ पर आपका बैरियर और उनके बीच की दूरी आपकी ये होनी चाहिए। तो ये रहे दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपने यहाँ पर देखे सामान्य विज्ञान की। उम्मीद आपको अच्छे लगे होंगे और भी इस तरह के क्वेश्चन को लगातार बताते रहेंगे दोस्तों, हमारे साथ भी बने रहेगा। ओके thanks, जय हिंद, जय भारत।